औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं DNA as hereditary material, जिसमें हम देखेंगे डिफरेंट साइंटिस्ट का रोल। चलें स्टार्ट करते हैं अपने लेक्चर को। सबसे पहले हम देखेंगे Frederick Griffith के एक्सपेरिमेंट को। इन्होंने चार तरह के एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किए थे। फर्स्ट ऑफ ऑल उन्होंने एक mice लिया जिसको उन्होंने virulent strain of Streptococcus pneumoniae bacteria के साथ इन्फेक्ट करवाया। तो उन्होंने देखा कि bacteria की डेथ हो गई ब्लड poisoning के थ्रू। अब उन्होंने सेकंड एक्सपेरिमेंट में उसी तरह का एक और mice लिया जिसमें उन्होंने mutant strain के साथ इन्फेक्ट करवाया उस mice को, और उस mice ने कोई किसी किस्म की इलनेस इफेक्ट शो नहीं करवाए, मीन्स that वो ज़िंदा रह गया। अब जो mutant strain था इसका मतलब ये है कि उसमें polysaccharide का coat एब्सेंट था। तो इसका नतीजा ये अखज़ किया गया कि जो जो कोट है polysaccharide का वही रिस्पॉन्सिबल है virulence के लिए, मीन्स that वो जो कोट है वो बीमारी काज करता है। अब S colonies का नाम दिया गया उनको जो virulence colonies थी, जो virulent strains थे जो बीमारी काज कर रहे थे, जबकि जो हमारे पास mutant strains थे उनको R forms का नाम दे दिया गया। थर्ड एक्सपेरिमेंट में क्या हुआ, उन्होंने dead bacteria of virulent S strains को mice के अंदर इंजेक्ट करवाया और रिजल्ट देखा कि mice हेल्थी रह गया। थर्ड एक्सपेरिमेंट में उन्होंने मिक्सचर तैयार किया था dead S bacteria of virulent strain और दूसरा R strains का, मीन्स that mixture तैयार करवाया गया mutant strains and virulent strains का, और उस मिक्सचर को इंजेक्ट किया गया mice के अंदर। Unexpectedly वो जो mice था उसने डिजीज़ डेवलप कर ली और उसकी डेथ हो गई। अब जब उस डेड mice का ब्लड चेक किया गया तो ये चीज़ देखने को मिली कि उसके ब्लड में live virulent Streptococcus type bacteria मौजूद थे, जिसने surface protein characteristics of the living strains show करवाई।
अब यहाँ से ये चीज़ हमें देखने को मिलती है कि जो Transforming principle है, रूल है, वो किस बेस पर दिया जाता है। दो बातें, एक म्यूटेंट स्ट्रेन और दूसरा virulent स्ट्रेन। जो म्यूटेंट स्ट्रेन है उसने डिजीज़ काज नहीं की, जबकि virulent स्ट्रेन ने, एस ने, smooth colonies वाले ने डिजीज़ काज की है। तो जो Transforming principle है वो क्या हमें बताता है कि जेनेटिक मटेरियल एक सेल से दूसरे सेल के अंदर ट्रांसफ़र होता है, जो कि रिसिपेंट सेल का मुकम्मल तौर पर जेनेटिक मेकअप बदल देता है। इसे हम नाम देते हैं ट्रांसफॉर्मेशन या Transforming principle. Transforming principle में तीन मेजर साइंटिस्ट आते हैं। First one is Oswald Avery, second is MacLeod MacLeod and Maclean McCarty. अब इस एक्सपेरिमेंट को हम थोड़ा सा डायग्राम से देखने की कोशिश करते हैं। देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने जिक्र किया था कि उन्होंने mice के अंदर म्यूटेंट स्ट्रेन को इंजेक्ट किया था और mice लिविंग रह गया था, जिसमें polysaccharide का कोट एब्सेंट था। फिर देखें, वो जो mice जिसमें virulent strain of Streptococcus pneumoniae inject किए गए थे, ब्लड poisoning के थ्रू उस mice की डेथ हो गई थी। देखें, mice डाइड। थर्ड एक्सपेरिमेंट में जिसमें आपके पास dead bacteria inject किए गए थे Streptococcus pneumoniae के, और वो mice लिव रह गया था। फोर्थ एक्सपेरिमेंट में मिक्सचर तैयार किया गया था किस चीज़ का, वो स्ट्रेन्स जो डिजीज़ काज करते हैं virulent स्ट्रेन, और जो डिजीज़ काज नहीं करते म्यूटेंट स्ट्रेन का, और वो मिक्सचर इंजेक्ट किया गया mice के अंदर और उस mice की डेथ हो गई थी। यही चीज़ें परफॉर्मेंस को शो करवाने के लिए फिर हमारे पास आए Harshey and Martha Chase experiment, जिन्होंने बैक्टीरियोफेज टी टू पर वर्क किया। अब इन्होंने दो रेडियो आइसोटोप लिए थे, एक फास्फेट 32 और दूसरा सल्फर 35। जो फास्फेट 32 है ये न्यूली सिंथेसाइज्ड DNA के अंदर इनकॉर्पोरेट कर जाता है, जबकि जो 35S है ये जो हमारे पास न्यूली फॉर्म प्रोटीन होती है उसके अमाइनो एसिड के अंदर इनकॉर्पोरेट कर जाता है। तो इन्होंने दो तरह के वायरसेस लिए, एक को उन्होंने 35S से लेबल किया और दूसरे वायरस को 32P से लेबल किया, और उस दोनों वायरसेस को अलाउ कर दिया कि वो अब इन्फेक्ट करें bacteria को। Bacteria ने कोशिश की कि वो जो उसका आउटर साइड कोट है उसको रिमूव कर दे, तो जो हमारे पास सल्फर था 35 वो आउटसाइड कोट में प्रेजेंट था, उसे रिमूव कर दिया गया, जबकि जो फास्फेट 32 था वो इनसाइड द DNA प्रेजेंट था और उसे interior to the bacteria inject कर दिया गया, जिसने bacteria को इन्फेक्ट किया था। अब देखते हैं थोड़ा सा डायग्राम से इस चीज़ को। अब ये देखें, ये स्ट्रक्चर है DNA के प्रोटीन कोट का, जिसमें सल्फर 35 प्रेजेंट था और ये कोट बाहर रह गया, जबकि अंदर का material DNA का था। ये देख सकते हैं, ये अंदर इंजेक्ट हो गया। इसका मतलब ये है कि जो 35S था वो बाहर रह गया, जो इनसाइड P32 था वो अंदर इंजेक्ट हो गया, जिसने डिजीज़ काज की। तो यहाँ से ये कंफर्म होती है चीज़ कि जो DNA है ये एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन के अंदर जेनेटिक material ट्रांसफ़र करता है। फिर हमारे पास एरविन Chargaff का वर्क आता है। इन्होंने ये चीज़ शो करवाई कि DNA के अंदर जो अमाउंट होती है प्यूरिन की वो हमेशा हमेशा इक्वल होती है अमाउंट ऑफ पैरीमिडीन की। पॉइंट फर्स्ट। सेकंड पॉइंट इन्होंने ये दिया कि जो एडिनिन होती है वो हमेशा डबल बॉन्डेड होती है <clears throat> थायामीन के साथ, जबकि जो गवानिन होती है वो ट्रिपल बॉन्ड बनाती है किसके साथ? साइटोसिन के साथ। फिर रोजालिंड फ्रैंकलिन का रोल आता है हमारे पास, जिन्होंने एक्सरे डिफ्रैक्शन टेक्निक यूज़ की थी DNA के एनालिसिस के लिए। इन्होंने एक मॉलिक्यूल्स के अंदर beam of X rays bombardment करवाई थी और इन्होंने देखा कुछ इंडिविजुअल रेज थी जो एक एटम्स पर पड़ रही थी, वो टकराने के बाद वो डिफ्रैक्टेड हो गई। उसने एक फोटोग्राफिक फिल्म यूज़ की थी उस डिफ्रैक्टेड रेज को कैप्चर करने के लिए, ताकि उन रेज को बाद में वो एनालिसिस के थ्रू गुजार कर रिजल्ट बना सके। तो जब उन चीज रेज का एनालिसिस किया गया तो ये रिजल्ट निकाला गया कि जो स्ट्रक्चर था DNA का वो थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर था। ठीक है, फिर दूसरी चीज़ क्या देखने को मिली, वो जो स्ट्रक्चर देखने को मिला DNA का वो हेलिकल इन स्ट्रक्चर था। किस शेप में था? हेलिक्स की शेप में था।
थर्ड पॉइंट, जो डायमीटर था उस हेलिक्स का, DNA के स्ट्रक्चर वो का, वो 2 नैनोमीटर था। लास्ट पॉइंट वाज दैट कि जो कंप्लीट हेलिकल टर्न होता है उसका डायमीटर 3.4 नैनोमीटर होता है। यह था हमारा आज का लेक्चर। इस लेक्चर के अबाउट कोई कंफ्यूजन हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। सेकेंडली, अगर आप इन नोट्स को डाउनलोड करना चाहते हैं तो इन्हें आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।
Subscribe to my channel for more videos. And press the bell icon for latest updates.